नमस्ते, जय हिंद। मैं हूं ओजस्वी शर्मा और आज मैं आप सभी लोगों से कुछ खास बातें करने जा रहा हूं। आज 15 अगस्त है और भारत अपने 78वें वर्षगांठ की ओर बढ़ गया है। तो मुझे आप सबसे बात शेयर करते हुए बहुत खुशी महसूस हो रही है कि 28 दिसंबर 2023 को Rabb Di Awaaz का वर्ल्ड प्रीमियर किया गया था chandigarh में, और आज की तारीख तक इस फिल्म के 125 से अधिक शोज़ पूरे हो चुके हैं पूरे भारतवर्ष में, और बाहर देशों में भी कुछ जगहों पे फिल्म को पब्लिक एरियाज़ में दिखाया गया है, ऑडिटोरियम्स में, यूनिवर्सिटीज़ में, फिल्म स्कूल्स में और कॉलेजेस में रिसर्च के भी कारण से इस फिल्म को दिखाया गया है। ये फिल्म ना केवल आम पब्लिक ने देखी है बल्कि इसे स्पेशल ऑडियंस ने भी बहुत भारी तादाद में देखा है और उत्तर भारत क्षेत्र में इस फिल्म को ज़्यादा देखा गया है। मुझे आप सबसे बताते हुए बेहद खुशी है, आज वो दिन है जिस दिन आज इस फिल्म का एक Special Trailer लॉन्च किया जा रहा है, जिसमें इस फिल्म की उपलब्धियां बताई जाएंगी और इस फिल्म के कुछ अच्छे दृश्य भी आपको दिखाए जाएंगे एक ट्रेलर के रूप से। और इस फिल्म को आधे मिलियन से ज़्यादा, पाँच सौ हज़ार यानी कि 5 लाख से अधिक लोगों ने पूरे पूरे विश्व भर में इस फिल्म को देखा है। और इस फिल्म को हमने उत्तर भारत के हर ग्रामीण क्षेत्र में और शहर में लगभग दिखाने का भरपूर प्रयास किया गया है। और हिमाचल में भी हमने फिल्म को दिखाया है, पंजाब में भी दिखाया है, हरियाणा में भी फिल्म को दिखाया है, यूपी में भी फिल्म को देखा गया है, दिल्ली में दिखाया है, chandigarh क्षेत्र में दिखाया है। तो काफ़ी प्रदेशों में इस फिल्म को प्रदर्शित किया गया है। और इस फिल्म को central board of film certification द्वारा यू सर्टिफिकेशन यानी कि यूनिवर्सल सर्टिफिकेशन प्राप्त हुआ है। और ये भारत की पहली multi inclusive Hindi feature film है जिसे जनरल ऑडियंस के लिए भी बनाया गया है। इसे विजुअली इम्पेयर्ड यानी Blind लोगों के लिए भी इस फिल्म को बनाया गया है और उसे Hindi Audio Description के साथ बनाया गया है। और हियरिंग इम्पेयर्ड यानी कि Deaf लोगों के लिए भी इस फिल्म को Indian Sign Language यानी कि भारतीय सांकेतिक भाषा में बनाया गया है। ये फिल्म सभी फॉर्मेट्स में rolling frames entertainment के यूट्यूब चैनल पर देखने के लिए उपलब्ध हैं। हालांकि जब भी इस फिल्म की स्क्रीनिंग्स हो रही हैं, मैं सभी स्क्रीनिंग्स पे खुद पर्सनली जा रहा हूं और लगभग लाखों दर्शकों से, और आप मानेंगे देश के युवा से जो अभी 8वीं, 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं कक्षा में हैं, कॉलेजेस में हैं, जो कि आगे जाके हमारे देश के यूथ लीडर्स बनने जा रहे हैं, इतने सारे क्षेत्रों में अपनी प्रोफेशनल डिग्रीज़ करने जा रहे हैं और जॉब्स और बिजनेसेस करने जा रहे हैं, इनमें से कितने लोगों को इंक्लूसिविटी, मेंटल हेल्थ और you know depression से डील करने के बहुत सारे एवेन्यूज़ अब नज़र आने शुरू हो गए हैं। और ये विचार मैंने सबसे पर्सनली मिलके बात करके इस चीज़ को अनुभव किया है कि उनकी लाइफ में क्या वो एक परसेंट डिफरेंस इस फिल्म से क्रिएट हो पाया है। इसका जवाब हम नहीं दे सकते, इसका जवाब आप यानी कि दर्शक दे सकते हैं। इस फिल्म की और भी स्क्रीनिंग्स की जाएंगी इस वर्ष के एंड तक। जितने भी लोग इस फिल्म को देख रहे हैं, यानी कि आप भी इस फिल्म को देख रहे हैं, तो ये इस फिल्म के कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर पढ़ेंगे जा कर के कि सबने फिल्म देखने के बाद इस फिल्म के बारे में क्या लिखा है। ये हम नहीं लिख रहे हैं, ये सभी दर्शक लिख रहे हैं और सभी उम्र और सभी वर्ग के दर्शक लिख रहे हैं। ये film InclusiveCinema, InclusiveEducation और InclusiveBharat की तरफ एक साझा प्रयास है हम सब की ओर से कि एक छोटा सा हमने पहल की है कि इंक्लूसिविटी इन सिनेमा कैसे बढ़ाई जा सके और जिस इंक्लूसिव सोसाइटी का हम कल्पना करते हैं वो इंक्लूसिव सोसाइटी अगर हमारे सामने सच्चाई में नज़र आ जाए तो हम उस चीज़ को कैसे अनुभव करेंगे और इसमें कैसे बढ़ोतरी करेंगे। जिस ओर हमारा देश भारत बढ़ रहा है आज, उसमें बहुत सारी युवा कार्य और बहुत सारे बड़े लोगों के सहयोग की भी बहुत ज़रूरत है और हमारा जो प्रयास रहने वाला है वो सिनेमा की ओर रहने वाला है। इस वर्ष से और यानी कि पिछले आने वाली फिल्मों से भी हमने बहुत सारी इंक्लूसिव प्रैक्टिसेस अपनी फिल्मों में शुरू की है। हमारी पिछली फिल्म एडमिटेड, जिसे अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में स्पेशल जूरी अवार्ड से नवाजा गया था, वो InclusiveBharat की पहली फिल्म गिनी जा सकती है जो कि जेंडर एजुकेशन पे आधारित है और वो भी थर्ड जेंडर एजुकेशन पर। और उसके बाद जब फिल्म आई Rabb Di Awaaz, तो वो डिसेबिलिटी को इंक्लूसिव बनाने के लिए और आम सामान्य लोगों की जितनी भी मेंटल हेल्थ है उसके साथ भी एक इंक्लूसिव अप्रोच लेकर के इस फिल्म ने अपने कार्य को आगे रखा है। ये भारत की ऐसी पहली फिल्म है या बड़ी रेयरेस्ट ऑफ द फिल्म मैं मानूंगा जिसमें जितना भी लोग इस फिल्म में विजुअली इम्पेयर्ड यानी कि blind आप देख सकते हैं, यानी कि हमारे मुख्य किरदार भी इस फिल्म में शिव कुमार शर्मा जिन्होंने स्वयं भूमिका निभाई है, ये सभी लोग इस फिल्म में एक्चुअली में डिसेबल्ड है, हंड्रेड परसेंट विजुअली इम्पेयर्ड हैं। ये भारत की पहली फिल्म है जिसमें किसी भी साइटेड पर्सन ने एक विजुअली इम्पेयर्ड की एक्टिंग नहीं की है, बल्कि सभी डिसेबल्ड लोग और सभी विजुअली इम्पेयर्ड लोगों ने स्वयं अभिनय करके इंक्लूसिविटी को बढ़ावा दिया है। ये भारत की पहली फिल्म है जिसमें pre production, production, post production, release, distribution और जितनी भी हमारी स्क्रीनिंग्स हो रही हैं सब में विजुअली इम्पेयर्ड खुद जा कर के हिस्सेदार बने हैं। प्री प्रोडक्शन में, राइटिंग में, स्क्रिप्ट को लिखने के फॉर्मेट में, ब्रेल लैंग्वेज से फिल्म की शूटिंग के दौरान, फिल्म की रिलीज़ के दौरान, फिल्म को रिलीज़ करने के फॉर्मेट्स में सभी तरीके से इंक्लूसिव प्रैक्टिसेस को इंक्लूड किया गया है। मैं आगे और भी बताना चाहूँगा आज, क्योंकि एक बहुत ही ऐतिहासिक दिन है आज हमारे देश के इतिहास में।
Rabb Di Awaaz के ऊपर एक रिसर्च डॉक्यूमेंट की भी तैयारी की जा रही है, जिसमें इस फिल्म को जितने भी वेन्यूज़ पे दिखाया गया है, इस फिल्म को बनाने से लेकर के अब तक 125 से अधिक, जब भी 30 नवंबर तक जितनी भी वेन्यूज़ हम कवर कर पाएंगे, इन सभी की एक डॉक्यूमेंटेशन एक किताब के फॉर्म में भी अब दर्ज होने जा रही है, जिसकी घोषणा इस साल इसकी पहली वर्षगांठ यानी कि 27 दिसंबर 2024 को की जाएगी। तो मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं और बल्कि खुद नहीं पूरी टीम की ओर से आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने Rabb Di Awaaz को इतना प्यार दिया और इस फिल्म को स्वीकारा। और आज 15 अगस्त का दिन है, आप सभी देश के प्रति अपना जश्न मनाएं और 16 अगस्त 2024 से अगली फिल्मों के ऊपर भी हमारा कार्य शुरू हो जाएगा, जिसके बारे में जल्द आपको इस वर्ष के आखिर में सूचित किया जाएगा। मैं हूं ओजस्वी शर्मा, जय हिंद।